नमस्कार स्वाकत से तपायारा नेपारी गोस्ट टोरी चैनल मा आज पने मैं तपाया नेको लागी कही भूत का कहानी हरो ले यस वीडियो मा हाजिर भाई को चूँ ये दी तपाया हरो ले अईले समय पने यस चैनल लाई सब्सक्राइब गरनों भाई को चाहि नबानी नमा इस वीडियो लाई लाइक गर दिनूला रहा साथ है इस वीडियो लाई शेयर पणी गर दिनो ला रहा कहा नी शुरूगरनों मन्द भाईला हुद्धि दपैयार संग बेस्ताइ इस्ताइ कहानी रुठान मंनी हामिला लेखी पठों न न भूलनों होला हमरो एंड़ेस त गरेता पहले आफनों कहानी मेसिस गरना सकनों ने था तप एको कहानी आमी अवश्य पनी येस चानल मा प्रक्रासित गरने ने थाउं प्रावनुस कहानी सुर गरूं नमस्कार मेरो नाम राहूलू मा यलिए लगबग 35 वर्स भाई यो घटना मसंगा भाई को सत्य घटना हो यो घटना मसंगा होंदा म कच्छा नौ मा पर थे लगबग तेथी बला मेरो उमेर 15-16 वर्स भाई होला मेरो फैमली मा म मेरो बुआ मोमी रब भाईनी हमी चार जाना बसने गर थे हूं मेरो बुआ सरकारी जागेरे उन्यों थे हो ते थी बला मेरो बुआ को ट्रांसफर और कई जिल्ला मा भाई को थे हो तेहां हमले नया कोठा खोजम बर थे हो ते अफिस संग गई हमी ले नया कोठा खोजम मा तेहां गई रह एक तमय खूसी थे हैं हमले खोजे को कोठा एक तमाई ठूलो थियो रहा एक तमाई राम्रो थियो जा नया ठाउं गुम्ना पाउं दाखेरी मला एक तमाई खुशी लागे को थियो तेव घरमा आमी सरे को लागबाग एक तू दिन मात्र के वाई को थियो मलाई त्यो घरमा एक तम्हें ड़ लागतो अनुबव उन थालियो मलाई त्यो घरमा एक तम्हें चीसो पना अनुबव उन्थियो हमरो घरमा चाल पलत दूसो उन्थियो देरे मांचे रोपनी आउजा उन्थियो तरह राती मुदा खेरी मा लाई तो घर मा एक तमाई अनुठ लाग थियो राच तमाई डर लागे को जस्तो अनुभब उन्तियो मा इस तो लाग थियो कि यो घर मा केने के गलत भाई को उनुपर सा रा यो घर मा केने के चीज सा मेरो तिती विला एक तमाई धीलो सूतने बानी थियो राती मां केवल टीब एर थी रा केवल वाला ले राती नाए नाए फ्लिम हालने गर्थियो मां सधाइ राती 11-12 बजी थी रा तो फ्लिम आनलाई उठे रबस थी हमी कोठा सरेको साहर पास दीन ता ठीके थियो मा जाएले पनी राती उठे रा मुवी एने गर थी मेरो मोमी बाबा रब बैनी ते एक ओठा मा सुथी सकनों थी मा सदे राती उठे रा मुवी एने गर थी तेस ते एक रात मा फिलिम में एरते थी बाएरे बटा के आवाज आए को से तो मेले सुने मले लाग्यो कोई टॉलेट चानलाई उठेखोनों बर्षा मले आफनों टीवी को आवाज कम गर दियें फेरी तेवा आवाज एक श्रमा बंद वयो फेरी मान टीवी एर न धालें रचार पांच मिनिट मात्र के वाई को थियो तेवा आवाज फेरी एक चोटी आउन धालें तेवा आवाज इस तो थियो जसता कि कोई केटी पाउजो लाए रहा ही नहीं राए कोचा तेवा आवाज सुनने भित्ते कही मले टीवी को आवाज म्यूट कर दियें फेरी दे आवाज आउन थियो तेव आवाज लगात आतर बस जान थेओ लगभग 6-7 सेकन को लाज मत नहीं ट्यो पाउजो का आवाज आउन थियो तेथ सपहेरी बंदा हून थियो बंदा भाईको लगभग capture information पच्छी फेरी तेह आवाज दोरीन थियो मना तेथी बेला एक तमाई डर लागे रहे को थियो इसतो बाईरे को थियो कि मेरो छाती बढ़ा मेरो मुन तुनाई बाईरे निस्किन चौला विस्ता रहे मैं ले डोका खुर लेरा बाईरा हेरी पच्छी फेरी आवाज आउना थाल्यू यो छोटी तेह आवाज मेरो एक तमाई जीक बटा आई रहे को थियो मला इसतो लागे रहे को थियो कि कोई नया दोलाही मूटो मूटो पाउजो लाग रहे को थियो तरहा बाईरा वरी पर एरदा तरहां कोई पणे थिये ना मलाई मिट्रे देखे एक्तमाई डर लागी रहे गथी ओ माँ आफनो खोठा मा फ़र्किये ना मैने आफनो भुआ लाई उठाए वा इस तो खुरा मान नों थे ना मैंने भुवालाई सब्पई कुरा भानी तरो माले कुने पिनी कुरा विश्वास करनो भाईना उल्टो मालाई यो तेरो कलपना मात्र वला रात तेरे बारी सग्यो और ले सूत बने ना बननो भाईना पनी उहां संगाई गारे उसुत दिन तेरो रात पची 500 दिन तेस्तो कुने पनी घटना घटेना फिरी 500 दिन पची ते आवाज आउना धालियो ते आवाज साधने आउंदे ना थियो तेस्ते 500 दिन बीरा आए रा ते आवाज आउन थियो विए योस सब्वाज जस्ते वहीच गयाखो थियो अवा मला डर पनी लागने छोड़ी चाखो थियो पाईल को आवाज बना आउना शक्तियो है 10 बाजे 11 बाज बाजे 5 डाइम उन्थे आवज आउने आवज आवज आउना कईबी गली रोकե लगीए न तो आवाज आउना तो हो आवज सुनने ना? दोह दो मैं आवज्शे लगध्योव तो आवज हमें तो घरम लगबग एक बरसा ब सीझे기 भेश topics तर तियो आवाज आउना बनी कईली बनी छोड़ेना लगबग एक बरस बसरी सके पची हमी ले तियो बनना नया घर पायों रहा हमी तुहां कोठा सरयों नया घर मा सापके खोला ठीक थियो रहाम्री तेओ छोड़िको हो घर मा मेरे भुव को ईफिस मा काम गर्नेए चाना अंकल आई रहा बसन भायो भुवा्य को प्रिवार सेद तेओ बसन भाय को थियो रहा भुवाको साथी पचे आममर हो घरा मधाखेरी तासोन भाय को त्यों तपहना लाए तो घार माँ बस्ता कुने पनी तो अनूठ आवाज आएको थी ना यूखरा सुनने विद्ट के नाए एक तामें विश्वास भायो की त्यू आवाज जून माले तूमेरो कल्पना थी ना त्यू साच्चे के आवास थी त्यू अंकाली बनु भायो माज जाएले पनी, तो गोठाम वस्ताखिली भाउचुको आवाज सुन्छु। तो अंकारले फेरी बननु बयो, तो आवाज मैले मात्रा ही ना मेरो पूरे परिवार्ले ने सुने का थिए। रा तेस पची मेरो ब्वाले पनी मेरो कुराप पत्याउनु भयो तेस पची तेवो अंकरले तेवो घरमा पुझा लागाउनु भयोई छा तेवो अंकरले वली पली स्वोधनु बनी भयोई छा यो घरमा की थियो भनी रा रहा वालने था भायो तेयो घ्रमा योटा दूटा आयेना छोजाना ना मान्चेको मित्यू भाइख राइचा राह स्टावाडा आत्मार बास तेयो घ्रमा राहिछा ये उग खटना भाइखो लगवग जोदा भद्र बंधर बर्स भाईचा क्यो मा ठूल वई चके, रा मलाई ऐले था से न कीतेव घर्मा तेई आवाज तेई पाओजू बजे को आवाज आऊँचे आओई आउदे न, अधिल काईं जब मा तेव पाओजू को आवाज सम्झाँचू, मिलो जियो शिरिंग आऊँचा, मा तेव आवाज अजब आ पनी सम्झ चुझ नचानो